नमस्कार दोस्तों, competition community के fast track revision course में आप सभी का स्वागत है। आज हम बायो के सेकंड FTR वीडियोस में कुछ और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करते हैं। So let's start with the questions. सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? ऑप्शंस हैं four, twelve, twenty and twenty eight. तो मनुष्य के जीवन काल में बीस दांत ऐसे होते हैं जो दो बार विकसित होते हैं। It means कि मनुष्य के टोटल जीवन काल में बीस ऐसे टीथ होते हैं या जो दांत होते हैं जो दो बार विकसित होते हैं, और बारह ऐसे दांत होते हैं जो कि सिर्फ एक बार विकसित होते हैं और इन्हें स्थायी चवर्ण दांत कहा जाता है। It means twelve molar teeth ऐसे होते हैं जो मनुष्य के जीवन काल में सिर्फ एक बार विकसित होते हैं, बल्कि बीस ऐसे दांत होते हैं जो कि मनुष्य के टोटल लाइफ स्पैन में दो बार विकसित होते हैं। ओके, इसीलिए ह्यूमन बींग्स को डिफ्यूडोंट भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य शरीर का सबसे दृढ़ भाग होता है? तो ऑप्शंस हैं, फर्स्ट है डेंटिन, इनेमल जिसे दंत वल्क भी कहा जाता है, अस्थि, सीमेंटम। तो इनमें से जो करेक्ट आंसर है वो है इनेमल, जिसे दंत वल्क भी कहा जाता है। जो इनेमल होता है वो टीथ के क्राउन पे प्रेजेंट रहता है, मतलब दांत के शिखर पे जो सबसे ऊपरी भाग होता है उसे इनेमल कहा जाता है, और यही जो होता है वो मनुष्य के शरीर का सबसे दृढ़ या कठोर भाग होता है। इनेमल जो होता है या दंतवल्क जो है ये बना किससे होता है? तो इसकी जो कॉम्पोजिशन है वो है कैल्शियम कार्बोनेट और कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है। ठीक है, तो इनेमल जो है, कहने का मतलब ये है कि वो मनुष्य के शरीर का सबसे दृढ़ भाग है और वो बना किससे होता है? वो बना होता है कैल्शियम फॉस्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से मानव शरीर की दूसरे सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। मतलब मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो ऑप्शंस देखते हैं। सबसे पहला है यकृत, दूसरा है वृक्क, तीसरा अग्न्याशय जिसे पैंक्रियास भी कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी है थायराइड जिसे अवटु ग्रंथि भी कहा जाता है। तो इसमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो है पैंक्रियास जिसे अग्न्याशय भी कहा जाता है। तो मनुष्य शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वो है पैंक्रियास, और मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि मतलब मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वो होती है यकृत मतलब लीवर, और दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वो है पैंक्रियास। तो इसके बारे में कुछ और फैक्ट्स देखते हैं कि सबसे बड़ी एंडोक्राइन या बहिर्स्रावी या अंतःस्रावी कौन कौन सी ग्रंथियां होती हैं।
तो जैसे कि क्वेश्चन में पूछा गया है कि मनुष्य के शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, तो वो मैंने आपको बताया कि ये क्या है, ये होती है पैंक्रियास, जिसे हम अग्न्याशय भी कहते हैं। ठीक है, ये हुआ सेकंड लार्जेस्ट। सबसे फर्स्ट कौन सा है, सबसे बड़ सबसे बड़ी ग्रंथि जो होती है वो होती है लीवर, जिसे हम यकृत भी कहते हैं। अब अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि मानव शरीर की सबसे बड़ी बहिर्स्रावी ग्रंथि मतलब एक्सोक्राइन ग्लैंड कौन सी होती है, तो वो भी कौन सी होती है, तो वो भी होती है लीवर। अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि मतलब एंडोक्राइन ग्लैंड कौन सी होती है, तो वो होती है थायराइड ग्लैंड, जिसे हम हिंदी में अवटु ग्रंथि भी कहते हैं। तो देखिए, एक सिंगल क्वेश्चन से हमने चार फैक्ट्स निकाल लिए हैं कि मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि जो होती है वो कौन सी होती है, वो लीवर होती है या यकृत। सब दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि पैंक्रियास, जिसे हम अग्न्याशय भी कहते हैं। अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि मनुष्य के शरीर की बहिर्स्रावी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, तो वो होती है लीवर, जो कि सबसे बड़ी ग्रंथि है ही। और अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि मनुष्य शरीर मनुष्य के शरीर की अंतःस्रावी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, तो वो होती है थायराइड ग्लैंड, जिसे हम अवटु ग्रंथि भी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number four. Question number four है, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तित करने को प्रेरित करता है? मतलब ऐसा कौन सा एंजाइम है जो ग्लूकोज को इथेनॉल में कन्वर्ट करता है? तो इसके लिए हमें थोड़ा सा रेस्पिरेशन देखना होगा। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो रेस्पिरेशन प्रोसेस होती है या श्वसन प्रक्रिया होती है वो दो प्रकार की होती है। एक होती है जिसे हम क्या कहते हैं कि अनॉक्सी श्वसन, मतलब एन एरोबिक रेस्पिरेशन, जो कि हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो ग्लूकोज का कन्वर्शन जो है एन एरोबिक रेस्पिरेशन के दौरान, जिसे हम और क्या कह सकते हैं, अनॉक्सी श्वसन। तो अनॉक्सी श्वसन के दौरान क्या होता है, ग्लूकोज जो होता है वो किस में कन्वर्ट होता है, वो इथेनॉल में कन्वर्ट होता है। तो कहने का मतलब ये है कि अनॉक्सी श्वसन या एनएरोबिक रेस्पिरेशन के दौरान ग्लूकोज जो है वो इथेनॉल में कन्वर्ट होगा। वहीं अगर ऑक्सी श्वसन हो रहा है या एरोबिक रेस्पिरेशन हो रही है तो ग्लूकोज जो है उसका ये तो प्रोडक्ट होगा ग्लूकोज, तो क्या बोलना चाहिए, ये रिएक्टेंट है हमारा ग्लूकोज, तो प्रोडक्ट क्या क्या बनेंगे, तो प्रोडक्ट यहाँ पे बनते हैं कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। मतलब यहाँ पे कंप्लीट रेस्पिरेशन या पूर्ण श्वसन की क्रिया होती है, इसीलिए ग्लूकोज जो है वो टूटकर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोड्यूस करता है। वहीं अनॉक्सी श्वसन के दौरान ग्लूकोज से क्या बन जाता है, इथेनॉल बन जाता है। और यहाँ पे जो एंजाइम कार्य करता है वो होता है जाइमेज। तीसरा प्रकार का जो श्वसन होता है वो हमारी मांसपेशियों या मसल सेल्स में दिखाई देता है। जब हम कंटिन्यू बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर लेते हैं तो वहाँ पे पूर्ण श्वसन की क्रिया नहीं हो पाती, जिसके कारण ग्लूकोज से लैक्टिक अम्ल या लैक्टिक एसिड का प्रोडक्शन होता है, जिसके कारण वो डिपोजिशन हो जाती है मसल सेल्स में, इसीलिए उन मसल में क्या होता है, दर्द स्टार्ट हो जाता है। तो ये हुआ हमारे क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर ए है, that is zymase. मतलब ग्लूकोज से इथेनॉल का प्रोडक्शन कौन से एंजाइम के प्रेजेंस में होगा, तो वो होगा जाइमेज एंजाइम के प्रेजेंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किसे संपूर्ण या पूर्ण पाचक रस कहा जाता है? ऑप्शंस देखते हैं। सबसे पहला है पित्त रस, जिसे बाइल जूस भी कहा जाता है। दूसरा है जठर रस, गैस्ट्रिक जूस। तीसरा है अग्न्याशय रस, पैंक्रियाटिक जूस। और ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो है पैंक्रियाटिक जूस, मतलब अग्न्याशय रस जो होता है उसे पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। तो आइए ये देखते हैं कि इसे पूर्ण पाचक रस क्यों कहा जाता है। क्वेश्चन में जैसा कि पूछा है कि पूर्ण पाचक रस किसे कहा जाता है, तो मैंने आपको बताया कि पूर्ण पाचक रस जो है वो पैंक्रियाटिक जूस या अग्न्याशय रस को कहा जाता है। तो ये जो अग्न्याशय रस है इसे पूर्ण पाचक रस इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस रस में या इस जूस में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट, मतलब कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा तीनों के पाचन या डाइजेशन के लिए एंजाइम पाए जाते हैं, इसीलिए इसे पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। और ये जो पाचन क्रिया होती है अग्न्याशय रस द्वारा, ये हमारी छोटी आंत या स्मॉल इंटेस्टाइन में होती है। तो आइए ये देखते हैं कि कौन कौन से एंजाइम्स जो होते हैं वो कौन कौन से मैक्रोमोलिक्यूल का पाचन करते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट के लिए इस जूस में या इस रस में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो इसके लिए एमाइलेज एंजाइम पाया जाता है। दूसरा मैंने बताया कि प्रोटीन के लिए भी होता है, तो प्रोटीन के लिए इसमें कौन सा आ, कहना चाहिए एंजाइम पाया जाता है, तो वो होता है ट्रिप्सिन। फैट के लिए इसमें होता है लाइपेज एंजाइम।
मतलब कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट तीनों के लिए इसमें एंजाइम्स पाए जाते हैं इनके पाचन के लिए। इसीलिए अग्न्याशय रस या पैंक्रियाटिक जूस को क्या कहा जाता है? पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। क्वेश्चंस बहुत बार ये पूछा जा चुका है कि एमाइलेज एंजाइम जो होता है वो निम्नलिखित में से किन के पाचन के लिए जिम्मेदार होता है। तो यहाँ से हमें ये बहुत ही क्लियर व्यू से समझ में आ रहा है कि एमाइलेज जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट के डाइजेशन या पाचन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। It means trypsin जो है वो प्रोटीन का डाइजेशन करेगा, एमाइलेज जो है वो कार्बोहाइड्रेट, लाइपेज जो है वो फैट या वसा के पाचन के लिए जिम्मेदार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है या संग्रहित की जाती है। तो यकृत एवं मांसपेशियों में किस रूप में मनुष्यों में ऊर्जा जो होती है वो संग्रहित की जाती है? तो ऑप्शंस हैं कार्बोहाइड्रेट के रूप में, वसा के रूप में, प्रोटीन के रूप में या ग्लाइकोजन के रूप में। ठीक है, तो आइए हम ये देखते हैं कि इसमें हमारा जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, जिसे हम कहते हैं ग्लाइकोजन के रूप में। अब ग्लाइकोजन जो है वो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट ही है, मतलब वो एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड है। बट इसमें हमारे ऑप्शन में दिया हुआ है एग्जैक्ट कार्बोहाइड्रेट का नाम, तो हम उसे ही चूज करेंगे कि ग्लाइकोजन के रूप में क्या होता है, मनुष्यों में जो ऊर्जा या एनर्जी होती है वो लीवर और मसल सेल्स में क्या की जाती है, स्टोर की जाती है। किस रूप में की जाती है? तो ग्लाइकोजन के रूप में। वहीं अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाता कि प्लांट्स में या पौधों या पादपों में जो ऊर्जा होती है वो किस रूप में संग्रहित की जाती है, तो वो जिस रूप में संग्रहित की जाती है वो भी कार्बोहाइड्रेट का ही एक रूप होता है, जिसे क्या कहा जाता है, जिसे स्टार्च कहा जाता है। तो यहाँ से हमने दो फैक्ट्स निकाले कि मनुष्यों या जीव जंतुओं में जो ऊर्जा होती है वो किस रूप में संग्रहित की जाती है, तो वो ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित की जाती है, बल्कि पौधों या पादपों में यही ऊर्जा जो है वो स्टार्च के रूप में संग्रहित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं हम, क्वेश्चन नंबर सेवन, पित्ताशय में उपस्थित पत्थर निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रभावित करता है? मतलब अगर गॉल ब्लैडर, पित्ताशय मतलब होता है गॉल ब्लैडर, गॉल ब्लैडर में अगर स्टोन हो जाए तो वो निम्नलिखित में से किसके पाचन को प्रभावित कर सकेगा? तो उसका ऑप्शंस हैं प्रोटीन, सेकंड है वसा, थर्ड है कार्बोहाइड्रेट एंड नेक्स्ट है न्यूक्लिक एसिड। तो अगर गॉल ब्लैडर में स्टोन हो जाता है तो उस समय क्या किया जाता है, गॉल ब्लैडर को रिमूव किया जाता है। तो उससे किसका पाचन जो है वो प्रभावित होगा, तो उससे वसा का या फैट का पाचन जो है वो प्रभावित होता है। तो option number B is correct. ठीक है, तो ये ऐसा क्यों होता है, आइए हम डिस्कस करते हैं कि एक्चुअली ये पित्ताशय जो है गॉल ब्लैडर, इसका रोल क्या होता है फैट के डाइजेशन में। तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि ये जो गॉल ब्लैडर है जिसे पित्ताशय कहा जाता है, तो पित्ताशय में क्या होगा, पित्तरस मतलब बाइल जूस जो है वो स्टोर किया जाता है, मतलब पित्ताशय में पित्तरस स्टोर किया जाता है। बल्कि यही पित्तरस जो है उसका सिक्रीशन या स्रावण जो है कौन करता है, वो करता है लीवर या यकृत। मतलब लीवर के द्वारा पित्तरस या बाइल जूस जो है वो सिक्रीट किया जा रहा है, बट उसका स्टोरेज या संग्रहण कहाँ किया जाता है, वो किया जाता है पित्ताशय में या गॉल ब्लैडर में। अब होता क्या है कि जब फूड जो है वो कहाँ पहुँच रहा है, वो पहुँच रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो ये जो बाइल जूस या पित्तरस है वो गॉल ब्लैडर से स्मॉल इंटेस्टाइन या छोटी आंत में आती है और वो वसा के जो बड़े बड़े अणु होते हैं उनको पानी के साथ, ठीक है, या जल के साथ मिक्स करके उनके छोटे अणुओं में तोड़ देती है। तो अगर यही पित्त रस जहाँ पे स्टोर हो रहा है, मतलब पित्ताशय में, अगर पित्ताशय ही नहीं होगा तो वसा का पाचन जो है वो प्रभावित हो सकता है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है कि अगर गॉल ब्लैडर या पित्ताशय में स्टोन हो जाए तो उससे प्रभावित किसका पाचन होगा, तो उससे प्रभावित वसा का पाचन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं question number eight. Question number eight है हमारा, विटामिन डी की अल्पता से होता है, मतलब विटामिन डी की डेफिशिएंसी से कौन सी डिसीज हो सकती है। तो आइए ऑप्शंस देखते हैं हम। सबसे पहला ऑप्शन है रिकेट्स, दूसरा है बेरी बेरी, थर्ड है पेलेग्रा, फोर्थ है स्कर्वी। ठीक है, तो विटामिन डी की अल्पता से कौन सा होगा, इनमें से जो करेक्ट ऑप्शन है हमारा वो है ऑप्शन नंबर ए, जो कि है रिकेट्स। ठीक है, तो आइए ये देखते हैं कि रिकेट्स के साथ साथ और कौन सी डिसीज जो है वो विटामिन डी की डेफिशिएंसी से हो सकती है। तो विटामिन डी की अगर शरीर में अल्पता हो जाए या डेफिशिएंसी हो जाती है तो इसकी अल्पता से क्या होगा, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, इसकी अल्पता से क्या होता है, रिकेट्स होता है। ये होता है बच्चों में, मतलब चाइल्ड में क्या होता है, अगर विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो जाए तो वो रिकेट्स कॉज करती है। वहीं अगर एडल्ट्स में या वयस्कों में इसकी अल्पता हो जाती है तो वो कॉज करती है ऑस्टियोमलेशिया। ठीक है, तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी से बच्चों में रिकेट्स और एडल्ट्स में जो होता है वो ऑस्टियोमलेशिया होता है। कुछ और जो ऑप्शंस दिए हैं वो भी हम देख लेते हैं कि वो किन की अल्पता से होते हैं। तो जो सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है वो है बेरी बेरी। तो जो बेरी बेरी डिसीज है वो होती है विटामिन बी वन की अल्पता से, मतलब विटामिन बी वन की डिफिशिएंसी से बेरी बेरी नामक डिसीज होती है। नेक्स्ट ऑप्शन है पेलेग्रा। तो ये जो पेलेग्रा डिसीज है ये होती है विटामिन बी थ्री की डिफिशिएंसी से। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा स्कर्वी। तो जो स्कर्वी है वो होता है विटामिन सी की डिफिशिएंसी से। तो कहने का मतलब ये है कि विटामिन डी की अगर अल्पता हो जाए या डिफिशिएंसी हो जाए तो मानवों में वो कौन सा रोग उत्पन्न करते हैं, तो वो करते हैं उत्पन्न रिकेट्स, और वो भी बच्चों में, और ऑस्टियोमलेशिया है वो एडल्ट्स में कॉज होता है। बेरी बेरी जो एक रोग है या डिसीज़ है वो विटामिन बी वन की डिफिशिएंसी से या अल्पता से होती है। वही जो पेलेग्रा है वो विटामिन बी थ्री की अल्पता या डिफिशिएंसी से होती है। स्कर्वी नामक डिसीज़ जो है वो विटामिन सी की कमी से या अल्पता से होती है। क्वेश्चन नंबर एट में मैं आपको एक और फैक्ट बताना चाहूँगी कि ये जिस डिसीज़ के बारे में हमने देखा कि विटामिन डी और वो भी उसकी डिफिशिएंसी से अगर बच्चों में जो रिकेट्स होता है उसे हमने क्या नाम दिया है, रिकेट्स को हम और क्या कहते हैं, हम इसे सूखा रोग भी कहते हैं। मतलब अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि निम्नलिखित में से सूखा रोग किसे कहा जाता है और चार ऑप्शंस आपके पास दे दिया जाए तो rickets will be the correct option. क्यों? क्योंकि रिकेट्स को ही सूखा रोग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन में। पुरानी लाल रक्त कोशिकाओं को नष्ट करने का कार्य कौन करता है? तो यहाँ पे जो भी ऑर्गन्स या अंग के नाम दिए हैं तो वहाँ किस अंग में आर बी सी या लाल रक्त जो कोशिकाएं होती हैं वो नष्ट हो जाती हैं। तो इनमें से जो सही ऑप्शन है वो है प्लीहा में, मतलब स्प्लीन में। तो जो प्लीहा जिसे हम तिल्ली भी कहते हैं और इंग्लिश में हम इसे कहेंगे स्प्लीन, ये जो अंग होता है यहाँ पे आर बी सी का क्या होता है, डिस्ट्रक्शन होता है। ठीक है, अब मैंने आपको ये फैक्ट तो बता दिया कि आर बी सी नष्ट कहाँ होते हैं, तो वो होते हैं स्प्लीन में। बट यही जो स्प्लीन है जिसे हम प्लीहा या तिल्ली भी कहते हैं, इसी स्प्लीन में डब्ल्यू बी सी या श्वेत रक्त कोशिकाएं जो होती हैं उनका क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। मतलब एक जो रक्त कोशिका है उसका अगर फॉर्मेशन हो रहा है तो दूसरी रक्त कोशिका का डिस्ट्रक्शन या नष्ट होना एक ही जगह हो रहा है। तो ये याद रखिएगा कि स्प्लीन, प्लीहा में डब्ल्यू बी सी का फॉर्मेशन होता है तो वहीं आर बी सी जो होती हैं उनके नष्ट होने का जो साइट है, ठीक है, या जो स्थल है वो भी कहाँ पे है, वो है प्लीहा में, ठीक है। तो एक और पॉइंट हम इससे इम्पोर्टेंट देख लेते हैं कि ये जो आर बी सी होती हैं इनका जीवन काल कितने दिनों का होता है या जो लाइफ स्पैन होती है वो कितने दिनों की होती है, तो ये होती है एक सौ बीस दिनों के लिए जीवित। मतलब आर बी सी का जो जीवन काल या लाइफ स्पैन है वो होता है एक सौ बीस डेज के लिए, और वहीं जो डब्ल्यू बी सी है उसका जो होता है वो दस से तेरह दिनों के लिए होता है। किसका? डब्ल्यू बी सी का। तो इससे हमें ये तो समझ में आ गया कि स्प्लीन वो एक ऐसा साइट है जहाँ पे डब्ल्यू बी सी का फॉर्मेशन होता है, तो वहीं आर बी सी नष्ट कहाँ होते हैं, स्प्लीन में ही होते हैं। आर बी सी का जो जीवन काल है वो है एक सौ बीस दिनों का, और डब्ल्यू बी सी का जो जीवन काल है उसके कंपैरिजन में बहुत ही कम होता है, वो है सिर्फ दस से तेरह दिनों का। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम आते हैं, that is question number ten. Question number ten है, मनुष्य में औसत रक्तचाप होता है। जो ऑप्शंस हैं वो है sixty upon hundred, next is twenty by eighty, third is one twenty by eighty and fourth is sixty upon one forty. It means इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन है, मतलब मनुष्यों में जो औसत रक्तचाप होता है या एवरेज ब्लड प्रेशर जो है वो कितना होना चाहिए, वो होना चाहिए वन ट्वेंटी अपॉन एट्टी। मतलब जो औसत रक्तचाप है वो कितना होना चाहिए मनुष्यों में, तो option number C is the correct answer, जो कि वन ट्वेंटी अपॉन एटी है। और यही ब्लड प्रेशर, अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि ब्लड प्रेशर को मापने के लिए कौन सा यंत्र यूज़ किया जाता है या कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो है वो ब्लड प्रेशर को मापने के लिए यूज़ किया जाता है, तो वो होगा स्फिग्मोमैनोमीटर। मतलब कौन सा यंत्र है ब्लड प्रेशर को मापने के लिए, कौन सा यंत्र होता है, तो वो है स्फिग्मोमैनोमीटर। और वही औसत रक्तचाप जो है वो कितना होना चाहिए, वो होना चाहिए one twenty by eighty. Next question में आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? मतलब ये जो हमारा ब्लड है ये जो रेड कलर का होता है ये किस वर्णक या पिगमेंट के कारण होता है? तो आइए देखते हैं ऑप्शंस क्या क्या हैं। फर्स्ट ऑप्शन जो है वो है हीमोसाइनिन, बी जो है वो है डब्ल्यू बी सी, सी जो है वो है plasma and last option option number D जो है वो है हीमोग्लोबिन। तो मनुष्यों में जो रक्त है वो लाल रंग का या जीवों में जो लाल रंग होता है रक्त का वो किस पिगमेंट या वर्णक के कारण होता है, तो वो होता है हीमोग्लोबिन के कारण।
It means haemoglobin जो है, मतलब ऐसा हम सभी जानते हैं कि जो ब्लड है इसमें तीन प्रकार के सेल्स पाए जाते हैं। एक होता है आर बी सी, दूसरा डब्ल्यू बी सी और तीसरा होता है प्लेटलेट्स। तो ये जो आर बी सी है इसी में क्या होता है, इसी को हम क्या कहते हैं, लाल रक्त कोशिकाएं। तो ये जो लाल रक्त कोशिकाएं हैं इनमें एक पिगमेंट पाया जाता है या वर्णक पाया जाता है जिसे हम क्या कहते हैं, हीमोग्लोबिन। और यही हीमोग्लोबिन जो है ये क्या करता है, लाल रक्त प्रदान करता है कोशिकाओं को या रक्त को, यही जो है वो लाल रंग प्रदान करता है। ये जो हीमोग्लोबिन है इसका कार्य क्या होता है, हीमोग्लोबिन जो है इसका कार्य ये होता है कि ये गैसों के परिवहन में मदद करता है। फॉर एग्जाम्पल ऑक्सीजन जो है वो हीमोग्लोबिन के साथ जुड़कर क्या बनाता है, एच बी ओ टू मतलब ऑक्सी हीमोग्लोबिन। और वहीं कार्बन डाइऑक्साइड हीमो हीमोग्लोबिन के साथ जुड़कर जब उसका परिवहन होता था होता है तो उसे हम कार्बामिनो हीमोग्लोबिन कहते हैं। तो इसीलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो सही आंसर वह है वो है option number D, that is haemoglobin. Next question में आते हैं question number twelve. Question number twelve है, निम्न रक्त वर्गों में से किसे सार्वत्रिक दाता या यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है? तो क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि कौन से ब्लड ग्रुप को हम यूनिवर्सल डोनर कहते हैं। तो यूनिवर्सल डोनर जो है या सार्वत्रिक दाता जो है हम ब्लड ग्रुप या रक्त वर्ग ओ को कहते हैं, मतलब O blood group is known as universal donor. अब हम इसे यूनिवर्सल डोनर इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी आर बी सी पे किसी भी प्रकार का एंटीजन नहीं पाया जाता, इसीलिए ब्लड ग्रुप ओ जो है इसे यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। एक और कॉन्सेप्ट है कि यूनिवर्सल रेसिपिएंट वाला मतलब सार्वत्रिक ग्राही किसे कहते हैं। तो यूनिवर्सल रेसिपिएंट जो है मतलब जो सबसे ले सकता है, तो वो कौन सा ब्लड ग्रुप होता है, तो वो होता है ए बी ब्लड ग्रुप। और ये जो ए बी ब्लड ग्रुप है ये सबसे ले क्यों सकता है, क्योंकि इसके ब्लड में या रुधिर में किसी भी प्रकार के एंटीबॉडीज नहीं पाए जाते और यहाँ पे एंटीजन नहीं होता। मतलब यूनिवर्सल डोनर ओ जो है वो यूनिवर्सल डोनर इसलिए है क्योंकि इसकी आर बी सी की कोशिकाओं पर किसी भी प्रकार का एंटीजन नहीं पाया जाता। सार्वत्रिक ग्राही यूनिवर्सल रेसिपिएंट ए बी को हम इसलिए कहते हैं क्योंकि उसकी रुधिर या ब्लड में किसी भी प्रकार का एंटीबॉडी नहीं पाया जाता। तो ये कॉन्सेप्ट I think आपको क्लियर हो गया होगा कि कौन से रुधिर वर्ग या ब्लड ग्रुप को हम ब्लड यूनिवर्सल डोनर और यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, प्रतिरक्षा असंक्राम्यता के लिए निम्न में से कौन सी डब्ल्यू बी सी कोशिका का सर्वाधिक संबंध रखता है? मतलब कौन सी ऐसी डब्ल्यू बी सी सेल हैं जो कि प्रतिरक्षा या इम्यूनिटी से सबसे ज़्यादा संबंध रखते हैं? तो सबसे पहला है लाल रुधिर कणों से, ये तो डब्ल्यू बी सी का सेल है ही नहीं। ओके, दूसरा जो है वो है थ्रोम्बोसाइट्स। थ्रोम्बोसाइट्स मतलब क्या होते हैं? प्लेटलेट्स को ही हम थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं। थर्ड है मोनोसाइट, ठीक है, और लास्ट ऑप्शन है वो है लिम्फोसाइट। तो सबसे ज़्यादा प्रतिरक्षा या असंक्राम्यता के लिए जो डब्ल्यू बी सी सेल रिस्पॉन्सिबल है वो होती है लिम्फोसाइट। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो है करेक्ट आंसर कि जो डब्ल्यू बी सी की कोशिका होती है जो कि सबसे ज़्यादा इम्यूनिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है या प्रतिरक्षा के लिए जिम्मेदार होती है, वो होती है लिम्फोसाइट की कोशिकाएं। और ये जो लिम्फोसाइट होती हैं ये सबसे छोटी डब्ल्यू बी सी कोशिकाएं होती हैं। और यही जो लिम्फोसाइट हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है बी सेल और दूसरा होता है टी सेल। और यही बी सेल जो है ये किसका प्रोडक्शन करता है या संश्लेषण करता है, तो ये बनाता है एंटीबॉडीज। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी लिम्फोसाइट्स। और ऑप्शन नंबर सी जो है मोनोसाइट, वो भी डब्ल्यू बी सी कोशिकाएं ही होती हैं। और यही जो मोनोसाइट होते हैं, ये मोनोसाइट जो होते हैं ये सबसे बड़े डब्ल्यू बी सी होते हैं। मतलब आकार में अगर देखा जाए तो सबसे बड़े डब्ल्यू बी सी कोशिकाएं जो होती हैं वो होती हैं मोनोसाइट्स, और आकार में देखा जाए सबसे छोटी डब्ल्यू बी सी कोशिकाएं जो होती हैं वो होती हैं लिम्फोसाइट्स। और प्रतिरक्षा या इम्यूनिटी के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार जो होती हैं वो लिम्फोसाइट्स ही होती हैं। और यही लिम्फोसाइट जो होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, एक होता है बी सेल और दूसरा होता है टी सेल। और यही जो बी सेल होते हैं ये एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करते हैं। ओके, तो एक और क्वेश्चन यहाँ से ये तैयार हो जाता है कि एंटीबॉडी के निर्माण के लिए या फॉर्मेशन के लिए कौन सी कोशिकाएं जिम्मेदार होती हैं, तो बी सेल्स जो होती हैं वो इसके लिए जिम्मेदार होती हैं, या हम डायरेक्ट उसे लिम्फोसाइट को भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वृक्क अश्मरी मतलब किडनी स्टोन में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक है। मतलब किडनी स्टोन जो है वो किस रासायनिक यौगिक के कारण जो है वो बनता है। तो ऑप्शंस हम देखते हैं। सबसे पहले पहला है कैल्शियम सल्फेट, दूसरा है कैल्शियम कार्बोनेट, तीसरा है यूरिक एसिड या यूरिक अम्ल, नेक्स्ट है कैल्शियम ऑक्सलेट। तो इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number D calcium oxalate. मतलब किडनी स्टोन जो होता है, मैंने जैसा कि आपको बताया कि किडनी स्टोन क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किडनी स्टोन में या किडनी स्टोन जो होता है वो किस रासायनिक यौगिक के कारण बनता है, तो वो बनता है कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? ऑप्शंस हम देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है सेरिबेलम, ऑप्शन नंबर बी है cerebrum, option number C is pons varolii, option number D जो है वो है हाइपोथैलेमस। तो मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग जो होता है वो होता है सेरिब्रम। आइए हम ये देखते हैं कि जो मानव मस्तिष्क होती है वो मुख्यतः तीन भागों में विभाजित की गई है। तो कहने का सेंस ये है कि जो ब्रेन होती है या मस्तिष्क है उसे तीन भागों में विभाजित किया गया है। सबसे पहला होता है वो होता है फोर ब्रेन, जिसे हम अग्र मस्तिष्क कहते हैं। दूसरा होता है मिड ब्रेन, जिसे मध्य मस्तिष्क कहा जाता है, और तीसरा होता है पश्च मस्तिष्क, जिसे हम हाइंड ब्रेन भी कहते हैं। अब मैंने ये बताया है कि जो सबसे बड़ा भाग होता है मानव मस्तिष्क का वो है सेरिब्रम, और ये जो सेरिब्रम है वो फोर ब्रेन का या अग्र मस्तिष्क का भाग होता है। तो ये जो सेरिब्रम है इसका काम क्या क्या होता है या फंक्शंस कौन कौन से परफॉर्म करता है। तो जो सेरिब्रम होता है वो मनुष्यों में बुद्धिमत्ता, मेमोरी मतलब स्मरण शक्ति, वाणी और चिंतन, इन चार मेन फंक्शंस के लिए जिम्मेदार कौन होता है? सेरिब्रम होता है, या इन चारों चीज़ों के लिए वो सबसे इम्पॉर्टेंट भाग होता है ब्रेन का। कौन कौन से फंक्शंस हो गए? एक तो बुद्धिमत्ता, इंटेलिजेंस, दूसरा स्मरण शक्ति, मेमोरी, वाणी और चिंतन। इन चारों के लिए कौन जिम्मेदार है? तो वो होता है सेरिब्रम, और सेरिब्रम ही जो होता है वो मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। अब इन जो और नेक्स्ट तीन ऑप्शंस दिए हैं इन्हें भी हम देख लेते हैं कि इनके क्या क्या फंक्शंस होते हैं। तो मानव मस्तिष्क में और भी सारे हमने देखा है कि ये तीन भाग होते हैं तो इनके भी पार्ट्स होते हैं। तो जो सेरिबेलम होता है वो सेरिबेलम जो है वो पश्च मस्तिष्क का भाग होता है। कौन सा? सेरिबेलम। और यही जो सेरिबेलम है ये सबसे बड़ा बट दूसरा सबसे बड़ा भाग होता है। मतलब दूसरा सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है मानव मस्तिष्क का? तो वो होता है सेरिबेलम। और यही जो सेरिबेलम है ये शरीर के संतुलन को बनाए रखने के लिए जिम्मेदार या रिस्पॉन्सिबल होता है। नेक्स्ट ऑप्शन है पॉन्स वेरोलाई। ये जो पॉन्स वेरोलाई होता है, पॉन्स वेरोलाई जो है वो होता है पश्च मस्तिष्क या हाइंड ब्रेन का ही पार्ट होता है। और ये जो पॉन्स वेरोलाई है इसका काम क्या होता है? तो इसका काम होता है कि श्वसन क्रिया पर नियंत्रण, मतलब श्वसन को नियंत्रित कौन करता है या कौन सा पार्ट करता है ब्रेन का, तो वो करता है पॉन्स वेरोलाई। नेक्स्ट ऑप्शन हम देख रहे हैं हाइपोथैलेमस। तो ये जो हाइपोथैलेमस होता है ये भी फोर ब्रेन का ही पार्ट होता है। हाइपोथैलेमस जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करता है। ये शरीर का ताप नियंत्रक होता है, मतलब ताप नियंत्रण कौन करता है तो वो होता है हाइपोथैलेमस। जितनी भी प्रकार की फीलिंग्स होती है, घृणा हो गया, प्यार हो गया, भूख हो गई, प्यास हो गई, तो इन्हें कौन नियंत्रित करता है तो वो हाइपोथैलेमस ही नियंत्रित करता है। मैंने सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको क्या बताया कि ताप नियंत्रक होता है, तो हाइपोथैलेमस जो है वो ताप नियंत्रित करता है। अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि मानव शरीर का औसत तापमान जो होता है वो कितना होता है, तो हम सभी को पता है कि वो होता है सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड। सेंटीग्रेड में पूछा तो हमने आसानी से ऑप्शन दे दिया या आंसर दे दिया। वहीं अगर वो फ़ारेनहाइट में पूछ दे या केल्विन में पूछ दे तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे। तो let's see कि फ़ारेनहाइट में जो औसत तापमान होता है शरीर का वो कितना होता है, तो वो होता है अट्ठानवे पॉइंट छह डिग्री फ़ारेनहाइट। वहीं अगर मैं सेंटीग्रेड में बताऊं तो वो होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस या सेंटीग्रेड, और अगर केल्विन में बताया जाए तो वो होता है तीन सौ दस डिग्री केल्विन। तो ये तो हमने देख लिया कि मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग जो है वो किस क्रिया के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। बट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो सही आंसर है, मतलब सबसे बड़ा भाग जो है वो होता है सेरिब्रम, और दूसरा सबसे बड़ा भाग जो है मस्तिष्क का वो होता है सेरिबेलम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग भोजन निगरण तथा उल्टी का नियमन केंद्र होता है? मतलब भोजन निगरण मतलब भोजन को निगलना और उल्टी के लिए कौन सा जो मानव मस्तिष्क का भाग है वो जिम्मेदार होता है, तो वो है करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। और ये जो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा होता है ये भी पश्च मस्तिष्क का भाग होता है। कौन सा? Medulla oblongata. और यही जो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा है ये भोजन निगरण और उल्टी के लिए नियमन केंद्र होता है। पॉन्स वेरोलाई के बारे में हमने जान ही लिया था कि श्वसन नियंत्रित कौन करता है, तो वो करता है पॉन्स वेरोलाई। सेरिबेलम क्या करता है, तो सेरिबेलम का कार्य होता है शरीर के संतुलन को बनाए रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित हार्मोनों में से किसमें आयोडीन है?
तो ऑप्शंस हैं आपके इंसुलिन, एड्रेनालिन, टेस्टोस्टेरोन या थायरॉक्सिन। तो ऐसा कौन सा हार्मोन होता है जो आयोडीन युक्त होता है? तो ऐसा हार्मोन होता है थायरॉक्सिन। मतलब ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा वो है करेक्ट आंसर, थायरॉक्सिन। मतलब आयोडीन युक्त हार्मोन जो है वो होता है थायरॉक्सिन। अब ये जो थायरॉक्सिन होता है इसका स्रावण या सिक्रीशन करता कौन सी ग्रंथि है या करती कौन सी ग्रंथि है? तो थायरॉक्सिन का सिक्रीशन जो है या स्रावण जो है वो करती है थायराइड ग्लैंड, जिसे हम अवटु ग्रंथि भी कहते हैं। और यही अवटु ग्रंथि या थायराइड ग्लैंड जो है, जैसा कि मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था कि थायराइड ग्लैंड जो है वो मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी या एंडोक्राइन ग्लैंड होती है, ठीक है। और यही थायराइड ग्लैंड जो है ये किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है? ये थायरॉक्सिन को सिक्रीट करती है और यही थायरॉक्सिन जो है ये आयोडीन युक्त हार्मोन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम question number eighteen. Question number eighteen जो है वो है आयोडीन की कमी से होती है। मतलब आयोडीन की अगर कमी हो जाए तो इन सभी डिसीजेस में कौन सा डिसीज जो होगा वो हो सकता है। तो आयोडीन की कमी से होता है घेंघा रोग, जिसे हम क्या कहते हैं, गोइटर कहते हैं, ठीक है। मतलब आयोडीन की कमी से क्या होगा, घेंघा रोग या गोइटर होगा। और यही जो आयोडीन है, आयोडीन युक्त तो हार्मोन कौन सा होता है, तो वो होता है थायरॉक्सिन। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का सही आंसर है option number C, that is घेंघा रोग। कुछ ऑप्शंस दिए हैं वो भी हम देख लेते हैं कि उनका मतलब क्या होता है। पहला है रतौंधी, मतलब नाइट ब्लाइंडनेस। जो नाइट ब्लाइंडनेस होता है, रतौंधी जो है वो है नाइट ब्लाइंडनेस, मतलब रतौंधी जो डिसीज है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं नाइट ब्लाइंडनेस। और यही जो नाइट ब्लाइंडनेस है ये होता क्यों है, तो ये होता है विटामिन ए की अल्पता से या विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। और कुछ ऑप्शंस दिए हैं, कर्क रोग, कैंसर, ये तो हम सभी जानते हैं कि इसके बहुत सारे कॉजेज हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, that is question number nineteen. तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि कौन से हार्मोन को लड़ो और उड़ो हार्मोन कहा जाता है, मतलब लड़ो या उड़ो हार्मोन। तो फाइट और फ्लाइट हार्मोन किसे कहा जाता है, लड़ो या उड़ो हार्मोन किस हार्मोन को हम कहते हैं? तो ये जो हार्मोन है ये कहलाता है एड्रेनालिन। मतलब इसमें जो ऑप्शन नंबर डी है वो है आपका करेक्ट आंसर कि फाइट और फ्लाइट हार्मोन जो है, या हम हिंदी में अगर इसे कहें तो लड़ो या उड़ो हार्मोन जो है वो कौन सा हार्मोन कहलाता है, तो वो कहलाता है एड्रेनालिन हार्मोन। और यही जो है एड्रेनालिन हार्मोन या सिक्रीट किया जाता है या इसका स्रावण होता है एड्रेनल मेड्यूला द्वारा। और एड्रिनल मेड्यूला द्वारा जब ये इसका सिक्रीशन होता है तो इस हार्मोन का काम क्या होता है, यह हृदय की गति को जो है वो बढ़ा देता है, ठीक है। और हृदय की गति के बढ़ने के कारण क्या होता है कि शरीर में जो उत्तेजना होती है उसमें बढ़ोतरी हो जाती है। तो ये हमने जो अभी डिस्कस किया ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हैं काफ़ी। और नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से आपसे मिलेंगे कुछ और बायो के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके काफ़ी हेल्प हो सके। Thank you.
C G P S C की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।